Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको pav bhaji बनाना बताऊंगी। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में pav bhaji बनाएंगे। मार्केट की pav bhaji बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, तो आज मैं वैसे ही pav bhaji बताऊंगी। इसके लिए मैंने कुछ कटे हुए वेजिटेबल लिए हैं। Palak है, बंद गोभी है, आलू कटी हुई है, एक शिमला मिर्च है कटी हुई और हरी मटर है। मैंने एक कटोरी ली है, धनिया की पत्ती कटी हुई है, दो बड़े प्याज कटे हुए हैं, दो टमाटर कटे हुए हैं और ये नींबू है। तो आपके पास जो सब्जियां हो आप वो सब्जी ही ले सकते हैं। आलू लेना मस्ट है, उसके साथ जो सब्जियां हो आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ सब्जियों को बॉईल करूँगी। तो बंद गोभी, आलू और Palak को मैं यहाँ बॉईल करूँगी, हरे मटर और बाकी को मैं बाद में फ्राई करूँगी। तो चलते हैं, पहले इसे बॉईल कर लेते हैं। बंद गोभी, आलू और Palak को एक कप पानी दे करके हमें बॉईल करना है। दो सीटी पे इसे बॉईल कर लेना है। और पानी डाल लेते हैं एक कप। एक कप ही पानी डालें, ज़्यादा पानी नहीं डालें क्योंकि सब्जियां खुद भी अपनी पानी छोड़ती हैं, तो ज़्यादा हमें पानी रखना नहीं है इसमें। तो मैंने हाफ कप डाला है, थोड़ा और डाल दिया मैंने, हो गया। अब हमें इसे बंद करके गैस ऑन करनी है। यहाँ पे मैंने गैस पे इसे चढ़ा दी और दो सीटी पे हमें इसे बंद कर देनी है। तो दो सीटी लग गई, ठंडी हो गई। अभी देख रहे हैं भाप निकल रहा है और यहाँ सब्जियाँ अच्छे से पक चुकी है,
अगर वैसा कुछ होगा तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है।
पक चुकी हैं सब्जियाँ।
और आपने आशीष जी का बता ही दिया था, अगर वैसा कुछ होगा तो मैं उनको भी इन्फॉर्म कर दूंगा आपके बारे में, ठीक है।
और ये बटर, मैंने कढ़ाई में बटर डाल दी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
कढ़ाई में मैंने बटर डाल दी है। बटर मेल्ट हो गई तो हमें इसमें प्याज डाल के इसे प्याज को फ्राई करनी है। और प्याज को हमें हल्की फ्राई कर लेनी है। और उसके बाद हमें इसमें दो टमाटर जो हमारे कटे हुए हैं उस टमाटर को ऐड करनी है और एक चम्मच पिसी हुई लहसुन की पेस्ट ऐड कर लेंगे और उसे भी फ्राई कर लेंगे साथ में। तो यहाँ पे मैं टमाटर डाल देती हूँ पहले और उसे हम फ्राई करेंगे। फिर थोड़ी सी लहसुन डाल देंगे एक चम्मच पिसी हुई और इस तरह से हमें अच्छे से इसे फ्राई करना है। Pav bhaji में हमें सब्जियों को बहुत चलाना होता है, फ्राई करना होता है। तो यहाँ पे मैंने लहसुन भी डाल दिया और हमें अब इसे फ्राई करना है। और यहाँ पर फिर अब हरे मटर और शिमला मिर्च जो थी वो सब हम यहीं पे हमें ऐड करनी है। तो ये शिमला मिर्च भी मैंने डाल दी और अब हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है यहाँ।
नमक डाल दें इसके साथ ही, क्योंकि नमक डालने से सब्जियाँ जल्दी गलती हैं। हमने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच डाला है और इसे मिक्स कर लें। हमें मिक्स करके इसे अच्छे से चलाते रहना है। और ये अब यहाँ पे ये इसे गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखें, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखें, क्योंकि हमें सब्जियों को धीरे धीरे पकानी भी है। और यहाँ पे जो उबली हुई सब्ज़ी है मैंने उसे अब ऐड कर दिया है, क्योंकि अब उसे भी फ्राई करना है, साथ में मसालों के साथ में मिक्स करनी है। और धीरे धीरे इसे, और यहाँ पे अब मैंने थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ले ली है, उसे हाथ से ही क्रश करके डाल दिया है मैंने। और ये एक चम्मच मैंने ये pav bhaji मसाला डाला है यहाँ पे। और अब मैसर से हमें इसे मैश करना है अच्छे से, कम से कम दस मिनट हम इसे अच्छे से मैश करेंगे तो जितने भी सब्जियाँ हैं वो एकदम महीन हो जाएगी, बारीक हो जाएगी। और इस तरह से हमें इसे कंटिन्यू करना है। यहाँ पे मैंने सबको मैश कर लिया है। यहाँ पे मैं बटर डाल रही हूँ और बटर डाल के अब हमें इसे फ्राई करना है। थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल दें और इसे आप फ्राई कर करके जहाँ पे लगे वहाँ पर हल्के से पानी वगैरह डाल सकते हैं। और ये देखते हैं सिर्फ ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है और यहाँ पर मैंने कलर भी इसकी अच्छी आ गई है। थोड़ी सी पानी अगर आपको लगे तो जहाँ पे आपको लगे कि ज़्यादा सूखी हुई लग रही है तो थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करके इसे फ्राई करें और इसे हमें भूनते रहना है। देख सकते हैं कि इसे कलर भी अच्छे आ गए हैं। तो हमारी भाजी तो रेडी हो गई है। अब हम पाव को सेक लेते हैं। पाव सेकने के लिए मैं यहाँ पे अब मैंने फ्राई पैन गरम किया है और इसमें मैं बटर डालूँगी और इसमें मैं थोड़ी सी धनिया की पत्ती कटी हुई डालूँगी और उसके ऊपर मैं बन डाल करके उसे सेकूँगी। इस तरह से pav bhaji में बटर आप अच्छे से ही यूज़ करें, क्योंकि इसमें जितने अच्छे से बटर डालेंगे उसकी टेस्ट उतनी ही अच्छी होगी। तो यहाँ पे मैंने पाव को भी सेक लिया है। पाव को बहुत नहीं सेकना है, हल्का ही हमें सेकना है इसे। और हो गई। और इस तरह से पाव को सेक के रख लें। और अब मैं भाजी में एक तड़का डालूँगी। तो मैंने बटर को थोड़ा सा बटर डाला है, उसे गर्म किया और उस पर धनिया पत्ती डाल के आप जो जितनी भाजी आपको लेनी है उतनी भाजी आप उसमें डाल के फ्राई करें। अब जब भी किसी को आपको देना हो तो आप थोड़ी थोड़ी भाजी ऐसे ही आप थोड़े से गर्म कर सकती हैं। और ज़्यादा ये लगे कि ये ज़्यादा गाढ़ा है तो आप उसमें हल्का पानी दे करके उसे थोड़ा सा आप ये मिक्स कर लें। और ये भाजी भी रेडी हो गई। अब यहाँ प्लेटिंग कर लेते हैं इसकी। देखिए इसकी कलर भी बहुत अच्छी आई है और इस तरह से हमारी pav bhaji रेडी हो गई बिल्कुल ढाबे या रेस्टोरेंट स्टाइल में। और इसकी टेस्ट भी बहुत अच्छी है, कलर भी देख रहे हैं बहुत अच्छी आई है।
तो फ्रेंड्स, अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले।